है मैं मनोज कुमार स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल बाइलोजी गुरुजी में फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते ही हैं कि ये जो चैनल है वो पिछले एक साल से आपको बाइलोजी से रिलेटेड जो कॉंसेप्ट हैं उनको क्लियर कराता रहा है आज भी हम उसी को लेकर के एक 10 से 15 मिनट के वीडियो में बहुती इंफॉर्मेटिव नौलेज को लेकर के आया हूं चलिए सबसे पहले आज के पावन अपसर पर 26 जनवरे के सुब दिन को मैंने ये आपको बताने के लिए जो वीडियो है आप तक पहुँचा रहा हूं ठीक है सलिए समझते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले जो थमनेल आप देख रहे हैं बायलोजी टेस्ट सीरीज में इस बीडियो को बनाने का जो परपज है वो जितने भी एक्जाम होते हैं लाइक एज सबसे पहले तो फस्टियर जो नीट की तयारी करते हैं या फिर जिनका ब पीजीटी या टीजीटी की तयारी कर रहे हैं जब तक उनको फस्टियर का और इंटर का बेस किलियर नहीं होगा तब तक वो कुछ भी नहीं कर सकते हैं ठीक है ना तो उनकी लिए भी यहाँ पे इसमें जोडने का मौका है पिलस उसके बाद में जो यूपी टीजीटी इसमें जुड़ सकते हैं प्लस के वीएस पीजीटी बायलोजी की जो प्रिपरेशन करते हैं वो लोग जुड़ सकते हैं वहाँ तक कि अगर कोई वेटर वे में कोई भी इन में से competitions की आप preparation करना चाहते हो short time में अपने आपको judge करने के लिए तो उसके लिए जो concept लाए हैं उसका नाम है biology test series ठीक है ना इस test series में अब question आप पर उड़ता है कि आखिरकार हम इस test series में क्या देने वाले हैं तो चलिए समझते हैं और आपको यह test series क्यों join करने चाहिए चलिए पहली बात यह है कि हर परिच्छार्ति को है ना आपकी दिमाग में भी अगर ऐसा question उड़ता है तो आप हमसे direct whatsapp नंबर पे मेरा नंबर मैं आपको description box में भी दे दूँगा और मैं यहाँ पे भी आपको बता दे रहा हूँ जैसे की 78, 95, 17, 12, 62 यह मेरा mobile नंबर है उसके बाद आप अगर इसको हम दूसरी तरह से repeat भी कर देते हैं जिससे आप उसको notes कर सकें ठीके ना 7, 8, इसको हम 7, 8, 9, 5, 1, 7, 1, 2, और 6, 2 7, 8, 9, 5, 1, 7, 1, 2, 6, 2 यह मेरा mobile नंबर है अगर आप कोई भी query चाहते हैं तो आप इस phone नंबर पे WhatsApp के थुरू मुझे message लिखके भेजेंगे कि सर मैं यह चाहता हूँ और मैं जो test series चाहता हूँ या जो speed test चाहता हूँ उसमें यह qualities होनी चाहिए तो अगर वो मेरे वाले test series में वो qualities होँगी तो मैं आपको clear way में वहाँ पे बता दूँगा दूसरा point आता है कि आखिरकार इस में अगर दूसरा point आता है कि आखिरकार इस test series की fees क्या होगी free है या paid है तो देखो मेरा जो मानना है वो यह है कि free में जब भी कोई चीज मिलती है तो कहीं न कहीं उसकी जो value होती है वो कम रहती है ठीके न और मैं भी effort कर रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ जो भी जुड़े उनको कुछ ना कुछ वो quality वाले student जो real में preparation कर रहे हैं वही इससे जुड़ें फालतू के लोग इससे ना जुड़ें ओके तो अगर आप real में preparation कर रहे हैं आप कुछ करना चाहते हैं तो आप मुझसे जरूर जुड़िएगा चलो अब मैं बता देता हूँ इसकी जो fees है वो शुरुवात में आज 26 January है गरतंत्र दिवस है इस पावन अपसर पर मैंने इसलिए इसको launch किया हुआ है कि कुछ दिनों तक तो मैं इसको 100 रुपए इसकी fees रहेगी जब तक इससे कम से कम जो है मेरा जो target एक रहेगा मैं इसको disclose नहीं करना चाहता हूँ जैना उसके बाद मैं इसकी fees को लगातार बढ़ा दूँगा तो ये condition यहाँ पे रहने वाली है आई होप आप समझ गए होंगे जितना जल्दी जल्दी आओ जल्दी पाओ वाले concept में आप इससे फायदा उठा सकते है तो आप ही समझ चुके होंगे कि इसकी fees जो है वो कुछ दिनों तक 100 रुपीज रहेगी और जैसे ही कुछ student इसमें जुड़ जाएंगे उसके बाद इसकी लगातार fees जो है वो बढ़ती रहेगी तो आप पहले आईएगा और पहले पाईएगा कि मौके को लेते हुए इससे जल्दी जल्दी enrolled हूँ चलिए ये तो मैंने आपको कुछ condition बता दी अब हम कुछ बाते हैं और आपको बता रहे हैं जो आप समझ सकते हैं जैसे सबसे पहली बात है कि आप चाहते हैं कि हमारी preparation इस test series से आपको क्या क्या मिलने वाला है इस बात को समझते हैं आप चाहते हैं कि हमारी preparation जो है वो कैसी चल रही है तो हमने चार दिन छे दिन या एक सबते मतलब Sunday to Sunday वाली आप लेना चाहते हैं या week में दो बार आप test series लेना चाहते हैं तो आप हमें वता सकते हैं कि सर ऐसा होना चाहिए मेरे पास जो जो option उपलब्द रहेंगे उसमें प्रेजेंट रहेंगे मैं वो आपको बता दूँगा त्यक्या उससे आप क्या कर पाएंगे आप तुरंत टेस्ट दे पाएंगे उसके बाद में टेस्ट देने के बाद में उसमें कितना score आपने किया हैं कितने time में question आपने दिये हैं कितने answer दिये हैं उनका आपको जो rank wise result होगा वो तुरंत का तुरंत आपको पता चल जाएगा ओके यह सब इसकी specialities रहेंगी प्लस एक बात और यहां पर आती है कि mostly test series में मैंने देखा हुआ है कि उसमें authentication बहुत कम होता है ठीके ना वो सही नहीं होती है यह उसमें गलत questions की भरमार होती है ऐसा books में भी होता है ऐसा सिरिप test series में नहीं होता है ऐसा books में भी होता है बहुत सारी books ऐसी हैं ज क्योंकि अधूरा ग्यान करे परेशान अगर आपने उससे अगर आप बचना चाहते हैं तो direct आप हमसे जोड़ें ठीके ना और उससे आप फायदा उठा सकते हैं ठीके ना कोई भी इसमें authentication 100% genuine आपको test की questions जो होंगे वो मिलने वाले हैं यहापे चलिए यह मैंने सब बात दिए उसके बाद अब मैं यहापे कुछ बातें और करता हूं कौन-कौन से test को मैंने include किया हुआ है इसमें तो देखिएगा यहापे हमने सबसे पहली priority पर जो रखा हुआ है UP TGT PGT biology जिसका exam अभी होना है वहुत अच्छे से आपको हिंदी में अगर आप चाहते हैं आपक तो मैं दोनों मैं इसको process करूँगा आपको provide कराने की चलिए है ना और वैसे तो TGT PGT की अगर हम बात करते हैं तो यह आपको English में ही रहेंगी जादा तर जो है English में रहेंगी और मैं आपसे भी कहूँगा कि आप English में तयारी कीजिएगा तभी वो आपको जादा फायदा क करेगी क्योंकि हिंदी के लिए बहुत सारी बुक्स जो है उनकी बुक्स कहीं ना कहीं कम ही पड़ जाती है ठीक है ना और इंग्लिस में जो है वो वोक्स की जो बैरियेशन है है ना वो वह सारी राइटर की उपलब्द हो जाती है अगर आप PGT लेविल की तयारी करते हैं तो मुझे लगता है कि इंग्लिस जादा वैटर रहेगी ठीक है आप जुड़िएगा इतना टफ नहीं होती है बायलोजी की टर्मिनोलोजी पूरी तरह से एक अलग टर्मिनोलोजी होती है और अगर आप उससे जुड़ेंगे तो बहुत कुछ सीखेंगे ओके तो यह हो ज वार रहा मिस्टर मनोज कुमार पाल है क्या ठीक है ना आप तो नहीं जानते होंगे या कुछ लोग जानते भी होगी जो हमसे पहले शुचोड़े तो चलो मैं आपको बताए से रहा हूं ठीक है मेरा पूरा ना मनोज कुमार किसी टीचर से जुड़ रहे हैं किसी से अगर आप पर्चेज कर रहे हैं कोई कोर्ष तो authentication कब नहीं आता है authentication जब नहीं आता है जब उसके पास पूरी qualified जो डिगरी हैं वो ना हो वो वैल qualified ना हो वो इसी तरह से है ना चीजों को कहीं नस रेंडम ली उठाके दे रहा हो ऐसा होगा ऐसा नहीं है मैं यहां पर खुद आपको बना के दूँगा मेरी डिगरी के अगर मैं बात करूं तो मैं MSC बी एड और को थोड़ा सा आपको हिंट दे रहा हूं के वी एस पीजीटी बायलोजी और के वी एस टीजीटी साइंस इन दोनों एक्जाम को 2018 वाली जो बैकेंसी थी उसमें मैंने फाइट किया हुआ है और मैं इंटर्व्यू मैंने उसका दिया था 29 मिनट मेरा इंटर्व्यू चला था यना तो वो सब मुझे चीजें पता है इसलिए मैं मुझे पता है मैं 100% की गारंटी लेता हूं कि अगर मेरी टेस्ट सीरीज एक्षन हो जाएगा 100% मेरे 80 तब 80 मांक्स आये हुए थे कोस्चन बाइलोजी के और मेरे 71 कोस्चन उसमें से सही थी ठीके ना तो आप वर्क कीजिएगा थोड़ा सा उसके बाद और अगर हम बात करते हैं तो एन्वियस उसके बाद अगर हम बात करें तो एन्वियस सेंट्रल जॉब की अपेच्छा ओके तो नवोदे विद्याले समिती का ठीक है 2019 और 2020 में दो एक्जाम हुए थे उन दोनों एक्जाम को मैंने क्वालिफाई किया दोनों एक्जाम के मैंने इंटर्व्यू दिये रिटिन क्वालिफाइड हूं में इंटर्व्यू भी मैंने दिये और मेरी ओल इंडिया जो रैंक है वो सेविन्थ रैंक सेविन्थ रैंक है पीजी टी बाइलोजी नवोदे विद्याले शम्ती में ठीके ना शेविन जो रैंक है अगर आप इसको देखेंगे ठीके ना अगर आप इसको नेट पे दाटके देखेंगे तो भी आपको म मेरा मनोज कुमार है ना पीजीटी बाइलोजी में दोनों रिजल्ट में आपको मेरा नाम मिल जाएगा ठीके ना तो कुल में लाके अभी तक मैं तीन से चार चार इंटर्व्यू फिर उसके बाद में मैं अगर बात करूं तो मैंने यूपी टीजीटी बाइलोजी ठीके ना तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं आप किसी गलत आदमी से नहीं जुड़ रहे हैं आपके पास बहुत सारा एक्सपिरियंस्ट गेन करने का मौका है जो मैं अपनी टेस्ट सीरीज के थुरू आपको देने वाला हूं उन्नीद करता हूं कि मैं जो बताना चाह रहा था वो स 6, 2, 78, 95, 17, 12, 62 अगर आप बेस्ट क्वालिटी की टेस्ट सीरीज चाहते हैं इस पीड टेस्ट चाहते हैं अपनी एक्क्यूरेसी और कंसिस्टेंसी को चेक करना चाहते हैं लगातार आप अपने आपको परखना चाहते हैं तो आप मुझसे जरूर जुड़िएगा इस आपको वाट्सप पर बता दूँगा कि आप मुझसे कैसे जुड़ सकते हैं अगर आप इंट्रेस्टेड हैं तो इस वाट्सप नंबर पर आप संपर्क जरूर करिए ओके नमस्कार रादे रादे